मिथुन रासी वालों का आजे का रासी फल यानि की 19 जुलाई 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आजे के वेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आजे के दिन आपके जीबन में क्या क्या होने वाला है शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ 19 जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आजे तिथी है चतुरदसी नक्षत्र है आरदरा पक्ष है क्रिस्न पक्ष और दिन है रभी बार आज के दिन सुर्य उद्य हो रहा है पंच बज के 35 मिनट में सुर्य अस्त है 7 बज के 19 मिनट में रितू है वर्सा और आज का दिन काल है तेरह घंटे 43 मिनट 40 सेकेंड का महीना है स्राबन और आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 58 मिनट एम से 12 बज के 57 मिनट पीम तक और असुब समय सुरू होता है 5 बज के 29 मिनट पीम से 6 बज के 24 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 5 बज के 36 मिनट पीम से 7 बज के 29 मिनट पीम तक और दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुब रंग सुब अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें सुने और फॉलो करने का प्रयास करें लेकिन उससे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और अगर आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम का लिंक इस बेडियो के डिस्क्रिप्टिप्टन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके कामकाज के बारे में मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आज का दिन आपके लिए सामाने से बहुत ज्यादा बहतर और शांदार रहेगा आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुवात करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के दृष्टी कौन से आपका समय आपका पूड़ा साथ देगा और इस वजह से आने वाले समय में आपको पड़ेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा अगर आपके पढ़ाई लिखाई की बात करें तो पढ़ाई लिखाई के दृष्टी कौन से आपका शमय शामान ने तोर पे सही रहेगा आज के दिन अपने पढ़ाई लिखाई के छित्र में अगर आप समय का सुधुपियोग करते हो अपने पढ़ाई लिखाई के छित्र में आप समय का दुरुपियोग नहीं करते हैं तो फिर आने वाले समय में आपका समय बहुत जियादा बहुतर और शांदार होगा और लिखाई में आगे बढ़ने का मौका भी आपको बहुत जियादा मिलेगा वैसे अगर आपके श्वास्त की बात करें तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय शामानी रहेगा आज के दिन की सुरुआत आप ध्यान और योगा से करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय में आपके श्वास्त में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके दामपत्य जीबन की और देखा जाए तो दामपत्य जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय शामानी से थोरा सा नीचे है आज के दिन अपने बैबाहिक जीबन में आप किसी और इनसान को इंटरफेयर बिल्कुल भी ना करने दे क्योंकि आज के दिन अगर आपके दामपत्य जीबन में कोई और व्यक्ति आता है तो वेह आपके बैबाहिक जीबन को खराब कर देगा इस बात को आप याद रखें वैसे अगर आपके घर पडिवार की ओर देखा जाए तो पडिवारिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आपके शामने में जब भी कोई पडिशानी रहेगा जब भी कोई शमस्या रहेगा तो आपके घर पडिवार से कोई न कोई हर समय आपका साथ देगा और इस वजह से आज के दिन आपके घर पडिवार में कहीं कोई शमस्या नहीं होगा इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को वाज़िमाने के बाद आपका समय बहतर और शांदार होगा तो उपाई बहुत ही जियादा शामान्नी है आज के दिन आप अशनान ध्यान करने के बाद भगबान गनेस या भगबान विष्णों की पूजा करें पूड़े मन से पूड़े आस्था से पूड़े एकाग्रता के शाथ अगर आप ऐसा करते हैं तो आज के दिन आपका समय सांदर हो जाएगा आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है सिल्बर और सफेद आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है साथ यनी की सैबन तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें ताकि आपके शंपर्क में जो भी लोग हो वो इस वेडियो को देखें और अपने समय को बहतर और सांदार बना सकें धन्यवाद